मैं अर्चना सिंग, कच्छा 11 हिंदी में हम पढ़ रहे थे, सर्दार पुन सिंज जी के द्वारा लिखे गए निबंध आचरण की सप्पेता, जहां तक हमने पढ़ा आज उसके आगे पढ़ेंगे, बर्प का दुपट्टा बांधी हुए हिमाले, इस समय तो अधि सुन्दर अति उचा और अति गौरवानवित मालूम होता है, परंतु प्रग्रत ने अगरित शताब्दियों के परिस्रम से रेत का एक एक परमाण, समुद्र के जल में डुबो डुबो कर, और उनको अपने बिवित हथोडे से सुडौल करके इस हिमाले के दरसन कराया है, आचरण भ इसके विकास में अनंद काल लगा है, प्रिथिबी बन गई, सुरे बन गया, तारागण आकाश में दोडने लगे, परंतु अभी तक आचरण के सुन्दर रूप के पुर्ण दरसन नहीं हुए, कहीं कहीं उसकी अत्यल्प छटा अवश्य दिखाई देती है, लेखक सरदार पुर सिंग जी कह रहे है, कि जो हमारे भारत देश की उत्तर में हिमाले परवत दिखाई देता है, जो कि हम में हमारे गौरों का प्रतीक है, वो हिमाले परवत एक दिन में नहीं बना, उस हिमाले परवत को बनाने में प्रकिर्द को अनेकों सताब्दियां लगे, एक एक र आच्रण भी हिमाले की ही तरह है या हमें गौरवानमित करता है या उचे कलश वाला मंदिर है लेकिन यह कोई चादू का खेल नहीं है कि एक छण में हम आच्रण को बना दे आच्रण को बनाने में बहुत लंबा समय लगता है इतना समय बीत गया प्रित्वी बन के सुरे बन या तारागन दिखाई देने लगी लेकिन आज भी हमें ऐसा कोई नहीं दिखाई देता जिसमें हमें सभ्य आच्रण के पुन रूप के दर्शक हो आच्रण की सभ्यता के कुछ-कुछ रूप ही हमें दिखाई देते हैं बहुत चोटा सा रूप हमें दिखाई देता है आग आच्रण प्राप्ति की इच्छा रखने वाले को तर्क वितर्क से कुछ भी हासिल नहीं होता। शब्द और वाणी तो साधारन जीवन की चूचले हैं। ये आच्रण की गुप्त गुहा में नहीं प्रवीश कर सकते। वहाँ इन्हें भी कुछ भी प्रभाव इनका नहीं पड़ता। वेल इस देश में रहने वालों के विश्वासा अनुसार ब्रह्मवाणी हैं। परंत इतना काल प्यतीत हो जाने के बाद भी आस्तक्वी समस्त जगत की भिन्ने भिन जातियों को संस्कृत भासा न बुला सके, न समझा सके और न सिखा सके। फिर बात कैसे हो। इस्वर तो सदा मौन हैं। इश्वरी मौन शब्द और भासा का विसे नहीं। वह केवल आचरण के कान में गुरु के द्वारा फूक सकता है। वह केवल रिशी की दिल में वेद का ज्यानों दे कर सकता है। लेका करें यह जो आचरण की सब्विता है, यह जो आचरण है, यह हम पुस्तकों की द्वारा नहीं सीख सकती। जो हमारे वेद हैं, जो हमारे शास्त्र हैं, इनके द्वारा सब्व आचरण की आदर्ष आचरण की प्राप्ति नहीं होती। आदर्ष आचरण प्राप्ति क परने के लिए सब्दों की, नुस्कों की, वारणी की, किसी चीज की आशकता नहीं होती है. इस जो हमारे वीदसास्त हैं, इसे हम अपने विश्वास के अनुशार ब्रह्म की वारणी मांती हैं. और ये हमारे वैदसास्त संस्कित भासा में लखे गए हैं. जब ये ब्रह्मवारी हैं और इतना समय बतीत हो गया फिर भी आज तक जब हम संस्कित भासा को न समझ सकी न बोल सकी न सिखा सकी तो फिर क्या इनकी द्वारा सब भी आचरण को प्राप्ति किया जा सकता है तो क्या इनकी द्वारा आदर्स आचरण की प्राप्ति हो सकती है नहीं हो सकती है जयोति से नित्र खूल जाएं परंत अंग्रेजी भासा का ज्यान ब्याख्यान चाहिव कारलायल की ही का लिखा हो क्यों नहो बनारस के लिए राम रोला ही है लेखा क्या कहते हैं कि आच्रण को कोई हिला दे लेकिन जो साहित और शब्द साहित में जो लिखा गया है उसे कोई हिला नहीं सकता है जो पुस्प की कोमल पंखणियां किसी को आनदित कर सकती है कोमल की पंखणियों को देख करके किसी के अंदर प्रेम जाग सकता है जल की सीतलता से किसी का क्रोध सांथ हो सकता है भी प्रभाव पढ़नी वाला नहीं है इसी तरह से न्याय और ब्याकरण की बारीकियों के विशियों में पंडितों के द्वारा दी गई चर्चाएं और संस्त ज्यान हीन पुर्षों के लिए इस टीम इंजन के फपफप सब्द से अधिक अर्थ नहीं रखते हैं देखा क्या कहते हैं जितने कठी चीजे हैं प्याकरण की चीजे हैं न्याय की चीजे हैं और जो उन विशियों के ब्याक्याताओं त्वारा विशेशग्यों त्वारा जो इस पे चर्चा की गई है वह जो ग्यान हीन मनुसे हैं उनके लिए उनका कोई अर्थ नहीं है यदि आप कहें ब्याख्यानों, उब्देशों द्वारा, धर्मचर्चा द्वारा, कितने पुर्षों और नारियों के हिर्दय पर जीवन ब्यापी प्रभाव पड़ा है, तो उत्तर यह है कि प्रभाव का नहीं, प्रभाव तो सदा सदा चरण का पड़ता है। लेखा क्या गदे हैं, जो धर्म चर्चा की जाती है, जो उपदेश दिये जाती हैं, उन उपदेशों का प्रभाव किसी भी पुरुस या किसी भी नारी के उपर उतना ब्यापक नहीं पड़ता है। इसका पादरी स्वैम इसा मसीह की तरह आचरण वाला हो, मस्जित का मुल्ला स्वैम पैगंबर और रसूल हो, तभी उसका प्रभाव हमारे उपड़ता है, अनिधा, उपदेश और धर्म चर्चा के द्वारा, हमारे आचरण में किसी भी प्रकार का परिवर्दन नहीं आता इसके आगे हम कल पढ़ेंगे, धन्यवादा